Hello everyone, how are you all. Vidhik Shiksha के सेगमेंट में आज मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर कुछ बहुत ही इम्पॉर्टेंट जानकारियां देने जा रहा हूं। तो आ जाइए लर्निंग लिसनिंग मोड पे, हेडफोन ऑन कर लीजिए, कॉपी पेन ऑन कर लीजिए करना चाहें तो, और इस बात को बड़े ध्यान से समझिए और लिखिए। तो Indian Constitution में एक आर्टिकल है 35A, ओपन करके देखिए अगर आपके पास कॉन्स्टिट्यूशन रखा हुआ है तो। पॉज करके आप उस आर्टिकल तक पहुंचिए और अगर आप वहां पहुंच गए हैं तो आपको मिल रहा होगा Article 35A स्मॉल ए। मैं बात कर रहा हूं Article 35 कैपिटल ए। अच्छा, तो क्या कहा आपने, ऐसा कोई आर्टिकल आपको नहीं मिल रहा? तो ये Article 35 कैपिटल ए संविधान में है भी और नहीं भी। तो ये जो Article 35A है, इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में कई याचिकाएं लगाई गई हैं और ऐसी ही याचिकाओं पर सोमवार 14 मई को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष राज्य का दर्जा देने वाले इस प्रावधान के खिलाफ याचिकाओं पर केंद्रीय सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा सोमवार को कि वह इस मामले में कोई जवाब दाखिल करना नहीं चाहती, लेकिन वह इस मामले में संवैधानिक मुद्दों पर बहस करने को तैयार है। मामले की सुनवाई कर रहे थे चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा साहब, जस्टिस ए एम खानविलकर साहब और जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ साहब। इनकी बेंच जो है इस मामले की सुनवाई कर रही थी और अटॉर्नी जनरल वेणुगोपाल साहब ने यह बात रखी। उन्होंने कहा कि यह बहुत संवेदनशील मामला है और इसको लेकर एक टीम 10 बार से ज़्यादा वहां दौरा कर चुकी है और वो चाहते हैं कि मामले का हल बातचीत से निकले। के के वेणुगोपाल ने कहा कि फिलहाल कोर्ट कोई आदेश जारी न करे। वहीं याचिकाकर्ताओं की ओर से वरिष्ठ वकील रंजीत कुमार कोर्ट में प्रस्तुत हुए थे। उन्होंने कहा कि उनकी याचिका का संबंध मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने से है और इसीलिए मामले की जल्दी सुनवाई कर राहत प्रदान की जानी चाहिए। बेंच ने कहा कि इस मामले में सारी कार्यवाही पूरी कर ली जाए और 6 अगस्त को वो सुनवाई करेंगे, तभी मामले को संविधान पीठ के सामने भेजने पर भी विचार किया जाएगा।
तो सोमवार की रोज़ कोर्ट में और क्या-क्या हुआ और इस 35A को लेकर बात कहाँ तक पहुँची है, ये जानने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि Article 35A है क्या और भारत के संविधान में ये कहाँ से आया और भारत के संविधान में आने के बाद भी ये दिखाई क्यों नहीं पड़ रहा। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि 14 मई 1954 को, फोर्टीन्थ ऑफ मई 1954 को उस समय के राष्ट्रपति द्वारा एक आदेश पारित किया गया और इस आदेश के जरिए ही भारत के संविधान में एक नया अनुच्छेद 35 कैपिटल ए जोड़ दिया गया। फिर से रिपीट कर दूं, राष्ट्रपति के आदेश द्वारा, ये संविधान संशोधन द्वारा नहीं आया है और यही आदेश आज तक लाखों लोगों के लिए अभिशाप बना हुआ है। Article 35A जम्मू कश्मीर की विधानसभा को अधिकार देता है कि वह स्थायी नागरिक की परिभाषा तय कर सके और उन्हें चिन्हित कर विभिन्न विशेषाधिकार दे सके। यही अनुच्छेद परोक्ष रूप से जम्मू और कश्मीर की विधानसभा को लाखों लोगों को शरणार्थी मानकर हाशिए पर धकेल देने का अधिकार देता है। अनुच्छेद 35A, जिसे हम अनुच्छेद 35 कैपिटल ए कहते हैं, वह संविधान की किसी भी किताब में नहीं मिलेगा। हालांकि संविधान में 35 स्मॉल ए जरूर मिलेगा, लेकिन उस 35 स्मॉल ए का जम्मू कश्मीर से कोई संबंध नहीं है। भारतीय संविधान में आज तक जितने भी संशोधन हुए हैं सबका जिक्र संविधान की किताबों में है, लेकिन 35 कैपिटल ए कहीं भी नहीं है। दरअसल इसे संविधान के मुख्य भाग में नहीं डाला गया, बल्कि परिशिष्ट अपेंडिक्स में शामिल कर दिया गया है। अब पॉज करके आप एक बार अपेंडिक्स निकाल कर देखें तो आपको ये मिलेगा। तो एक तरह से यह चालाकी या धोखाधड़ी मालूम पड़ती है। चालाकी इसीलिए कि लोगों को इसकी कम से कम जानकारी हो, और जब कभी 35 कैपिटल ए के बारे में पूछा जाता है तो अच्छे खासे कानून के जानकार भी सोच में पड़ जाते हैं कि संविधान में ऐसा कोई आर्टिकल तो देखा ही नहीं। भारतीय संविधान की बहुत चर्चित धारा आर्टिकल 370 जम्मू कश्मीर राज्य को कुछ विशेषाधिकार देती है। 1954 के जिस आदेश से 35 कैपिटल ए संविधान में जोड़ा गया है, वह भी संविधान के आर्टिकल 370 के सब आर्टिकल 1 के अंतर्गत आता है। जानकारों का मानना यह है कि भारतीय संविधान में एक नया अनुच्छेद जोड़ देना सीधे-सीधे संविधान को ही संशोधित करना है और यह अधिकार केवल भारतीय संसद को प्राप्त है। इसीलिए 1954 का राष्ट्रपति का दिया गया आदेश पूरी तरह से असंवैधानिक है। वैसे आर्टिकल 35 कैपिटल ए से जुड़े बहुत सारे सवाल और हैं, जैसे यदि यह अनुच्छेद असंवैधानिक है तो 1954 से लेकर आज तक कभी इसे असंवैधानिक घोषित क्यों नहीं किया गया?
अगर हम यह भी मान लें कि 1954 में नेहरू सरकार ने राजनैतिक कारणों से इस अनुच्छेद को संविधान में शामिल किया था, तो फिर किसी भी गैर कांग्रेसी सरकार ने इसे समाप्त क्यों नहीं किया? इसके जवाब में इस मामले को उठाने वाले याचिकाकर्ता मानते हैं कि ज़्यादातर सरकारों को इस बारे में कुछ पता ही नहीं था, इसलिए शायद ऐसा नहीं किया गया। लेकिन अनुच्छेद 35 कैपिटल ए की सही सही जानकारी शिक्षकों, विद्यार्थियों को तो छोड़ दीजिए, दिग्गज अधिवक्ताओं को भी नहीं होती। तो जो याचिकाएं लगी हैं इस आर्टिकल को असंवैधानिक घोषित करने के लिए, उसके पीछे कई कारण हैं। जैसे अनुच्छेद 35 ए राज्य के मूल निवासियों के अलावा सभी भारतीयों को जम्मू कश्मीर में कहीं भी अचल संपत्ति खरीदने या जम्मू कश्मीर राज्य सरकार की नौकरियां प्राप्त करने, राज्य में बसने और राज्य सरकार द्वारा दी जाने वाली स्कॉलरशिप योजनाओं का लाभ उठाने से रोकती है। याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिया है कि Article 35 कैपिटल ए और आर्टिकल 370 के अनुपालन में जम्मू कश्मीर सरकार, जो राज्य को विशेष स्थिति प्रदान करती है, गैर निवासियों के खिलाफ भेदभाव कर रही है। इस याचिका में भारतीय संविधान के Article 35 कैपिटल ए और जम्मू एवं कश्मीर संविधान के खंड 6 को असंवैधानिक घोषित करने की गुहार लगाई गई है। याचिका में कहा गया है कि संविधान के अनुच्छेद 35 ए और जम्मू कश्मीर संविधान के खंड 6 विभाजन के बाद पश्चिम पाकिस्तान से कश्मीर में आए लोगों के साथ भेदभावपूर्ण रवैया अपनाती है। उनका कहना है कि वे तीसरी पीढ़ी के लोग हैं, लेकिन अब तक उन्हें जम्मू एवं कश्मीर के नागरिक के रूप में कोई लाभ नहीं मिल रहा है। ऐसे करीब तीन लाख लोग आज भी कश्मीर में तीन पीढ़ियां बिताने के बावजूद शरणार्थी बने हुए हैं। याचिका में अनुच्छेद 35 कैपिटल ए के तहत कुछ और प्रावधानों को भी चुनौती दी गई है, जैसे राज्य के बाहर के किसी व्यक्ति से विवाह करने वाली महिला को संपत्ति का अधिकार नहीं मिलता है। इस प्रावधान के तहत राज्य के बाहर किसी व्यक्ति से विवाह करने वाली महिला का संपत्ति पर अधिकार समाप्त हो जाता है और उसके बेटे को भी संपत्ति का अधिकार नहीं मिलता। संविधान में 1954 में राष्ट्रपति ने आदेश देकर 35 ए जोड़ दिया था, जिससे जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासियों को विशेषाधिकार और सुविधाएं मिलती हैं। तो अभी इस याचिका पर सुनवाई जारी है। देखें अगली सुनवाई पर कोर्ट क्या निर्णय लेती है। तब तक यह 35 कैपिटल ए संविधान में नहीं होते हुए भी संविधान में है या संविधान का अदृश्य हिस्सा बना हुआ है।
तो मुझे उम्मीद है कि ये रोचक जानकारी आपको पसंद भी आई होगी और शायद समझ में भी आसानी से आ गई होगी। तो किसी और विवादित मुद्दे पर, कानून के किसी और शब्दावली पर, किसी और प्रावधान पर अगर आप कुछ जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे लिखिए कमेंट बॉक्स पर। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो थम्स अप करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। और अगर चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकॉन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको समय पर मिलते रहें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं इसी चैनल पर किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice time.